नमस्कार दोस्तों, हम एक नई जानकरी लेकर आए हैं, वीडियो को पूरा देखना, साथी वीडियो को लाइक कर देना, और ने हो तो हमारे चैनल को सस्क्राइब कर देना, साथी बेल आइकन का बटन दबा देना, ताकि नई वीडियो पहले आप तक पहुंच के, मोदिका, निया एलान, पोलिफिन, पलास्टिक बेक बंद, पलास्टिक इतना पेर जमा चुका है, सूबह साब करो, उससे की गुणा, शाम को जाता है, हमारी हरी बरी धरती को दीरे दीरे निगल रहा है, और एक दिन, हमारी धरती नहीं रहेगी, यह एक पलास्टिक का ग्रह के करती हैं 이ोली दुकान दार हमारे पॉलिथिन में बेता है रहर हमारे उसके बदले में पैसे भी देती हैं में हम ये बात बूल जाते हैं कि या जाल प्लास्टिक का बुन हो और रहे हैं और हम इसको खरीद रहे हैं यह हमारे लिए हानिकार कहु ह sunshine कर और समान में दुकादार हमारे पॉलिथिन में डाल कर दे रहता है और हम उसके बदले में पैसे भी देती हैं हम ये बात भूल जाते हैं कि ये जाल प्लास्टीका बुन रहे हैं और हम इसको खरीद रहे हैं तो ये हमारे लिए हानिकार काँ ये नहीं सोचते हैं चलो हानिकार की क्या पड़ी हम तो अपना उल्लू सिद्धा कर रहे हैं तिक तो इतना फेल चुका है कि हम खानी पीने में यूज करती हैं और चाय भी डिस्पोजरी लास में पिरते हैं और एक दिन हम इतना फिष्टाएंगे इतना फिष्टाएंगे कि सोचने का मुका भी नहीं मिलेगा चलो होगी जो देखी जाएगी अब देखती हैं इन बेचारे बेसारों को क्या बता जो हम बोजन कर रहे हैं ये प्लास्टिक है और इसको ये खाकर अपना पेड बर रहे हैं और ये नहीं जानते एक दिन इस प्लास्टिक खाकर हम मर जाएंगे जैरी नीद में सो जाते हैं और अपना जीवन कुर्बान कर जाते हैं और जाते जाते इनसान को कुछ देख कर जाते हैं कुछ इंसान से कुछ लेते नहीं है लेते हैं सिर्फ मोथ चलो इनकी आत्मा को शांती मिलें आगे बढ़ते हैं समुंदर के और प्लास्टिक समुंदर को ही कबर कर चुका है समुंदर में बहुत ज्यादा प्लास्टिक है दर्थी से ज्यादा है और इन में जन्तु है जीव ह वो अपना बोजन समझ कर इसको खा लेते हैं, उनके क्या बता यह हमारा निवाला है कि नहीं है, और बिचारे वो भी मर जाती है, और अपना जीमन कुर्मान कर देती है, प्लास्टिक आवाले कर देती है, चलो खेर आगे बढ़ते हैं, एक बचा जंगल, उसमें मुझे मालू प्लास्टिक फेला हुआ एक नहीं फेला हुआ, लेकिन ऐसे अलात रहेंगे, तो आने वाले दिन में प्लास्टिक जुरूर फेलेगा, प्लास्टिक आगे फेले ना, और परदान मंतरी जी को कह दिल से धन्यवाद देता हूँ, प्लास्टिक पेग बेन किये हुए है, और देश मुक्त करे और पूरा विश्व मुक्त हो तो इससे बहुत अच्छी बात होगी और हमारा ग्रै प्लास्टिक ग्रै बनने से बच जाएगा धन्यवाद ये वीडियो मैंने पहली बारे बनाई है कोई कमी रेगे तो माप करना जैहिंद